हे गाइस, चलिए आज हम बनाते हैं चिकन ब्रेड पकौड़े, जो खाने में इतने टेस्टी होते हैं कि आप लोग एक बार खाओगे फिर बार बार बनाओगे। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले ले लेना है चिकन कीमा, जिसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च लेंगे। फिर उसके बाद टमाटर लेंगे, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया। फिर उसके बाद यहाँ पर हमने प्याज को भी चॉप कर लिया। फिर उसके बाद ले लेना है एक पैन, उसमें डालेंगे जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें जब जीरा गोल्डन हो जाए प्याज डाल देंगे। फिर उसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च और फिर उसके बाद डालेंगे हम अपना टमाटर कटा हुआ। और फिर इसमें हमने डाल देना है सॉल्ट, ताकि जो हमारे प्याज टमाटर है ये अच्छे से कुक हो जाए। तो हमने इसमें सॉल्ट डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर उसके बाद हमने इसको मिक्स कर कर थोड़ा कुक कर लेना है। कुछ जब हमारी ये प्याज टमाटर हल्का हल्का कुक हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे ये चिकन कीमा। तो चिकन कीमा डालने के बाद हमने इसमें डाल देना है धनिया पाउडर, फिर डालेंगे हल्दी पाउडर और फिर डालेंगे इसमें रेड चिली पाउडर। फिर हमने इसमें थोड़ा गरम मसाला भी ऐड कर देना है। हमने बिल्कुल थोड़ा गरम मसाला ऐड करेंगे, अगर आपकी चॉइस है तो आप ऐड कर सकते हो, वरना इसको स्किप कर सकते हो। फिर इसमें डाल देना है सॉल्ट। सॉल्ट थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि सॉल्ट हमने पहले भी ऐड किया था। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, मसालों को, चिकन को, सब चीज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने इसको लो फ्लेम पर कवर कर कर इसको कुक कर लेना है अपनी चिकन कीमे वाली स्टफिंग को। तो बस हमने इसको कवर कर देना है। कुछ मिनट बाद हमारी चिकन स्टफिंग कुक हो जाएगी और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। और फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए एकदम ड्राई हमने इसको चिकन स्टफिंग रेडी कर लेनी है। जब हमारी स्टफिंग रेडी हो जाए फिर हमने एक बाउल लेना है, फिर उसमें डालेंगे हम ये बेसन। बेसन डालेंगे क्योंकि हमने ब्रेड पकौड़े बनाने तो हमने इसकी बैटर बनाना है। तो फिर हमने इसमें थोड़ा मैदा ऐड किया, फिर कुटी हुई लाल मिर्च, कुटा हुआ धनिया, फिर इसमें सॉल्ट डालेंगे। फिर इसमें डाल देना है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से तो कुछ अच्छा ही फ्लेवर आ जाता है। फिर ऐड करेंगे हम इसमें थोड़ी अजवाइन। अजवाइन ऐड करने के बाद हम सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन में सारे इंग्रेडिएंट्स को। फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, मिक्स करते जाएंगे। अगर हमने एक साथ सारा पानी ऐड किया तो क्या होगा कि बेसन में लम्स पड़ जाएंगे और हमारा बैटर एकदम भी अच्छा नहीं बनेगा। तो हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और अच्छे से मिक्स करते जाना है, एकदम स्मूथ बैटर बना लेना है। फिर थोड़ा येलो फूड कलर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इसको फेंटते जाना है ताकि हमारे ब्रेड पकौड़े बहुत अच्छे बने। तो बस इसको थोड़ा फेंट लेंगे पानी डालकर। और मुझे येलो कलर थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा येलो कलर और डाल दिया। फिर इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हमारा बैटर हो चुका है रेडी। तो हम ज़्यादा थिक भी नहीं रखेंगे। और फिर ले लेंगे अपनी ब्रेड, ब्रेड पर स्टफिंग फिल करेंगे, इसको स्प्रेड कर लेंगे, स्टफिंग लेंगे, स्प्रेड कर लेंगे। फिर हमने एक दूसरी ब्रेड लेनी है ऊपर से, फिर हमने इसको अच्छे से दबा देना है। दबाने के बाद यहाँ पर देखिए हमारी सारी स्टफिंग फिल हो चुकी है ब्रेड में। और फिर हम इसको कट कर लेंगे। मैं बना रही हूँ मिनी ब्रेड पकौड़ा, तो आपको जो शेप अच्छी लगे आप वो शेप कट कर सकते हो। तो मैंने इसके कर लिया है कुछ इस तरीके से शेप कट।
मैंने स्क्वायर शेप में मतलब इसको कट कर लिया है छोटे छोटे मिनी ब्रेड पकौड़े। तो बस आप लोग देख सकते हैं, फिर हम इसको अच्छे से दबा देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना आए। फिर यहाँ पर अपनी ये हमने ब्रेड पकौड़ा लेना है और इसको कवर कर लेना है बेसन से अच्छे तरीके से। तो बस यहाँ पर ये बेसन से कवर किया और तेल को अच्छे से गर्म किया और फिर इसके बाद सारे ब्रेड पकौड़े डाल दिए। फिर ब्रेड पकौड़े को हम गोल्डन करेंगे और जब तक ये गोल्डन ना हो जाए इसको अल्टे पलटेंगे और अच्छे तरीके से गोल्डन कर लेना है एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी। मुझे तो ब्रेड पकौड़े क्रिस्पी पसंद है, अगर आपको सॉफ्ट पसंद है तो आप इसको थोड़ा कम ही फ्राई करें। तो बस ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो फिर यहाँ पर देखिए इसका गोल्डन कलर हो जाएगा ना हल्का हल्का, तो हम इसको बाहर निकाल देंगे और हमारी ये टेस्टी टेस्टी ब्रेड पकौड़े जो है ना तो ये रेडी हो जाएंगे। तो इसी तरीके से हमने अपने सारे ब्रेड पकौड़ों को रेडी कर लेना है और हमारी ये टेस्टी टेस्टी चिकन ब्रेड पकौड़े हो चुके हैं रेडी। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।